नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel the Investment Guruji. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं येस बैंक से रिलेटेड एसबीआई ने जो है हिस्सेदारी घटाई है उसके बारे में। अगर हम लोग यहाँ पे एसबीआई की हिस्सेदारी देखें, एफपीओ के पहले जो आई थी इनकी हिस्सेदारी वो थी 48%, और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो बहुत सारे सोर्सेस से आपने रिसेंटली पढ़ा होगा एसबीआई ने इनकी जो हिस्सेदारी घटाई है और अभी घटकर हो गई वो 30%। तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे कि ये रियली हिस्सेदारी घटी है या फिर एसबीआई ने इस जो है बैंक में हिस्सेदारी बढ़ाई है, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। और ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है अगर आप येस बैंक के अगर शेयर आपने लिए हैं तो। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये शेयर अच्छा खासा जो है दो साल पहले चौदह, चार सौ के लेवल पे चल रहा था और जब राणा कपूर की न्यूज़ आई उनको हटाने की तो उसके बाद ये शेयर अगले एक वीक में ही जो है अराउंड 50-60% गिर गया और उसके बाद से कंटिन्यूसली गिरावट हो रही है। और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो बहुत सारे लोग जो है इस लेवल पे खरीद के बैठे थे, एज वेल एज जब ऊपर गया तो मैं भी इस लेवल पे भी खरीद खरीदा होगा लोगों ने, एज वेल एज बहुत सारे जो नीचे फॉल कंटिन्यूसली हो रहा था तब भी लोग खरीद रहे थे। इतना ही नहीं दोस्तों कि अभी जो इन कंपनी का जो है एफ बी आई, येस बैंक का जो एफ पी ओ आया था फॉलो ऑन प्रोसेस, तो वहाँ पे जो है तेरह रुपये पे प्राइस दी थी और अभी जिन्होंने उस प्राइस पे ले, लिया होगा तेरह रुपये पे, तो वहाँ से भी हम लोग देख सकते हैं उससे भी नीचे अभी ये स्टॉक चल रहा है। तो यहाँ पे जो है नुकसान में है जो लोग, उन्होंने तेरह रुपये ले लिया है, एज वेल एज जिन्होंने ये सारे जो पॉइंट्स हम लोग देख रहे हैं जो इस पॉइंट पे भी लिया है, तो वो सारे जो लोग हैं जिसको हम लोग बोलते हैं रिटेल इन्वेस्टर, आपके हमारे तरह लोग, तो वो सारे जो जो लोग हैं अभी जो है इसमें लॉस में है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि सारे लोग जो लॉस में है रिटेलर, तो फायदा किसका हुआ। तो आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कैसे एसबीआई ने उसकी जो भी डिफरेंट बैंक है जिन्होंने जो है येस बैंक में हिस्सेदारी ली है, उन्होंने कैसे जो है पैसा कमा रहे हैं ये लोग, इसके बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने द Investment Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, इसके साथ बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको हमेशा हमारे लेटेस्ट इन्वेस्टमेंट वीडियो मिलते रहेंगे। दोस्तों अगर हम लोग स्टॉक की बात करें तो येस बैंक का स्टॉक है ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे पे ये आज की क्लोजिंग है स्टॉक की। अगर हम लोग यहाँ पे देखें एक छः महीने पहले, तो छः महीने पहले ये अराउंड चालीस रुपये पे चल रहा था, तो यहाँ पे भी बहुत लोगों ने खरीदा होगा। इस भी पॉइंट पे बहुत सारे जो है रिटेल इन्वेस्टर के वो फंसे होंगे, अभी उनको जो है अच्छा खासा नुकसान हुआ होगा। एज वेल एज अगर हम लोग एक महीने की बात करें तो एक महीने पहले ये स्टॉक जो है हाई पे चल रहा था पच्चीस रुपये साठ पैसे पे, और अभी के प्राइस देखें तो अभी की प्राइस से भी बहुत कम है। जिन्होंने यहाँ पे इस पूरे ड्यूरेशन में अगर किसी रिटेल इन्वेस्टर ने निवेश किया होगा कि ऊपर आ जाएगा, तो यहाँ पे भी बहुत सारे रिटेल निवेशक फंस गए होंगे। अगर हम लोग पिछले पाँच दिन की भी बात करें तो पाँच दिन पहले ये चौदह रुपये पे था और अभी ये स्टॉक चल रहा है ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे पे। तो हम लोग एक कंसिस्टेंटली इस स्टॉक में जो है गिरावट देख सकते हैं, एक कंटिन्यूस गिरावट हो रही है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो कुछ जो है रिसेंटली इसका जो है एफपीओ आया था, फॉलो ऑन प्रोसेस आया था, तब जो है प्राइस रखी गई थी तेरह रुपये पे। अगर हम लोग उस भी प्राइस से कंपेयर करते हैं तो तेरह रुपये पे भी जिन लोगों ने लिया होगा तो वो भी अभी जो है लॉस में चल रहे होंगे।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल जितने जो है लॉस में चल रहे हैं तो फ़ायदा हुआ किसका, तो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बहुत ही डिटेल में ये फ़ायदा कैसे जो है प्राइवेट बैंक्स या फिर जो पब्लिक बैंक का इनमें हिस्सेदारी है, जिन्होंने इसकी जो नए प्रमोटर बन रहे हैं ये इस बैंक के, तो उन्होंने कैसे इस स्टॉक से जो है पैसा अब तक जो कमाया है वो अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे न्यूज़ देखें, SBI stake in the Yes Bank declines to 30% after FPO, तो बहुत सारे जो है रिटेल इन्वेस्टर सोच रहे होंगे कि यहाँ पे जो एसबीआई ने अपनी जो है हिस्सेदारी में भी घटा दी इस पर्टिकुलर स्टॉक से, लेकिन ऐसा जो है नहीं है। अगर आपने मेरा दो दिन पहले का वीडियो देखा होगा तो वहाँ पे भी मैंने क्लियरली मेंशन किया था इन्होंने जो है स्टेक ऐड किया है, लेकिन for the more clear reason जो है मैं यहाँ पे ये वीडियो बना रहा हूँ। हम लोग इस पर्टिकुलर न्यूज़ पे आएंगे, फिर से आएंगे, लेकिन एक और इन्फॉर्मेशन मैं अभी आपके साथ पहले शेयर करना चाहता हूँ। अगर हम लोग ये डॉक्यूमेंट देखें तो एसबीआई ने पब्लिश किया था twenty seventh of seven two thousand twenty, यानी कि तीन चार दिन पहले। इसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप ये डॉक्यूमेंट खुद डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। अगर हम लोग इस डॉक्यूमेंट के बारे में देखें तो यहाँ पे जो है एक्विजिशन किया है शेयर्स का। तो हम लोग अगर यहाँ पे डिटेल्स में देखें तो एक्वायर का नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो स्टेट बैंक ने जो है येस बैंक के शेयर जो है उसकी जो है खरीदारी की है। अगर हम लोग एक्विजिशन पहले की स्टेटस देखें तो एक्विजिशन के स्टेटस पहले यानी कि ये एफपीओ के पहले की बात है, तो 48.21% की जो हिस्सेदारी थी वो एसबीआई की थी, एसबीआई में थी, एसबीआई के पास थी येस बैंक की। और अगर हम लोग यहाँ पे क्वांटिटीज देखें तो इतनी क्वांटिटीज जो है एसबीआई के पास जो पड़ी है येस बैंक की। अगर हम लोग ये बिफोर एक्विजिशन की बात है, और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो एक्विजिशन में क्या हुआ है, इतने शेयर की खरीदारी हुई है, लेकिन, लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये जो है 48.21% ये हिस्सेदारी का कब की है, बिफोर एक्विजिशन की है। और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो आफ्टर एक्विजिशन कितनी हिस्सेदारी बचती है, 30%। तो दोस्तों अल्दो यहाँ पे हिस्सेदारी आप जो है घटते हुए देख रहे हैं, लेकिन हम क्वांटिटी जो है यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये पहले की क्वांटिटी और यहाँ पे एक्विजिशन में इन्होंने ये इतनी क्वांटिटी खरीदारी की, तो इन दोनों का अगर हम एडिशन कर दे तो हमें जो है आफ्टर एक्विजिशन में जो है ये अमाउंट मिलती है। तो इतने अभी जो है स्टॉक्स एसबीआई के पास है येस बैंक के, अल्दो हमें जो है हिस्सेदारी घटते हुए दिख रही है लेकिन स्टॉक्स बढ़ चुके हैं। तो इस टाइप की जनरली न्यूज़ से बहुत सारे जो है रिटेल इन्वेस्टर जो है पैनिक हो जाता है कि एसबीआई में जो है अल्दो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं घटोतरी हुई इनकी जो है परसेंटेज ऑफ होल्डिंग में, लेकिन यहाँ पे इन्होंने शेयर्स का और ज़्यादा जो है खरीदारी की है। तो इस ऐसी पर्टिकुलर न्यूज़ से डेफिनेटली आप जो है पैनिक मत होइए, क्योंकि आने वाली अभी जो वीडियो के नेक्स्ट में हम लोग ये भी डिस्कशन करेंगे कि हमारी आगे की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। तो अब हम लोग आ गए फिर से वही न्यूज़ पर जो हमने पढ़ी थी, SBI stakes in Yes Bank declines to 30% after FPO। तो बहुत जो रिटेल इन्वेस्टर ये पर्टिकुलर चीज़ से पैनिक हो चुके होंगे कि येस बैंक में जो है इन्होंने हिस्सेदारी घटा दी है, लेकिन असली बात जो है अंदर की हमने ऑलरेडी डिस्कस की, जैसे हम लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं prior to the FPO SBI holding in Yes Bank stood at 48.21%। तो पहले की हिस्सेदारी थी 48.21%, लेकिन जब एफपीओ आया था तो एफपीओ में जो है इनकी जो शेयर कैपिटल है, मार्केट कैप है, वो बढ़ चुका है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो विद the FPO With the FPO the share capital of the Yes Bank double to 2505 crore. तो यहाँ इस पर्टिकुलर चीज़ से अल्दो इनका जो है मेन रीज़न हुआ है, जिनके मार्केट कैप इनके पास जो है एफपीओ से जो और पैसा आया है उसकी वजह से जो है यहाँ पे हमें जो है येस बैंक की एसबीआई की जो टोटल हिस्सेदारी है वहाँ पे वो मेन रीज़न है यहाँ का, जिसकी वजह से ये घटते हुए हमें देखने को मिल रही है। चलिए बात करते हैं इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री की या फिर होल्डिंग की, क्या करना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री की सोच रहे हो तो मैं डेफिनेटली आपको यहाँ पे फ्रेश एंट्री की सलाह कोई नहीं दूँगा, कोई सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि मैं एडवाइस करूँगा कि बहुत सारे जो है अच्छे अच्छे स्टॉक जो है B S N S पे लिस्ट है तो वहाँ पे जाके खरीदिए, अच्छा जो है परफॉर्मेंस देती है। बहुत सारे जो स्टॉक्स अगर हम लोग देखें तो ढेर सारे स्टॉक जो है अच्छे स्टॉक भरे पड़े हैं, तो उनका जा, जाइए, उनके जो है बैलेंस शीट चेक कीजिए, उनका पास्ट परफॉर्मेंस चेक कीजिए, बहुत सारे बेहतरीन स्टॉक हैं। इसी के साथ अगर आप इस चैनल से पहले जुड़े तो यहाँ के भी आप वीडियो पहले के देख सकते हैं, जहाँ पे मैंने बहुत अच्छे जो है स्टॉक सजेस्ट किए हैं। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फ्रेश एंट्री की तो बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आपने इस स्टॉक को लेके रखा है किसी भी लेवल पे, इस लेवल पे, इस लेवल पे या फिर इस लेवल पे या फिर कहीं पे भी ड्यूरिंग दिस पर्टिकुलर पीरियड या फिर इससे भी पहले, ये तो एक महीने का हम लोग देख रहे हैं, लेकिन इससे भी पहले लेके रखा है तो मैं एक ही सजेस्ट करूंगा आपको कि होल्ड कीजिए, क्योंकि यार अभी जो है स्टॉक यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं पच्चीस रुपये, बीस रुपये, चालीस रुपये भी था ये स्टॉक कुछ महीने पहले, लेकिन अभी ये स्टॉक अराउंड जो है बारह रुपये पे आ चुका है। तो गिर गिर के और कितना गिरेगा यार, क्योंकि एसबीआई ने जो है यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं जब एसबीआई का कॉन्सोर्टियम होता तब एसबीआई ने और बहुत सारी LIC as well as other banks like Axis bank जो है as well as ICICI bank, उन्होंने जो है हिस्सेदारी खरीदी थी दस रुपए की जो है पेमेंट पे इस स्टॉक की। तो दस रुपए के नीचे डेफिनेटली ये स्टॉक जा भी सकता है आने वाले कुछ दिनों में, लेकिन ये स्टॉक ऊपर भी आ जाएगा। अभी इसके लिए कितना टाइम लगेगा ये हम लोग नहीं कह सकते, लेकिन स्टॉक इतना गिर चुका है, इतना डूब चुका है पैसा, तो अभी जो है स्टॉक से निकल के और जो है हम लोग ऑपरेटर का फायदा कर दे, ये मुझे जो है सेंसिबल बात नहीं लगती। क्योंकि अभी यार एक तो पहले स्टॉक में जाना नहीं था, अभी निकलने की सोच रहे हो तो निकलना नहीं चाहिए, क्योंकि बहुत सारा जो स्टॉक का प्राइस है गिर चुका है, बहुत सारी जो है रिटेल इन्वेस्टर जो है इनोसेंट रिटेल इन्वेस्टर इस स्टॉक में जो है अटक चुका है। तो एज ऑफ now मैं बताऊंगा कि आप इतना पैसा गिर चुका है, गिर गिर के कितना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच रुपये पे जाएगा, चार रुपये पे जाएगा, लेकिन ये रिकवरी दिखाएगा। लेकिन कब दिखाएगा ये आने वाला वक्त बताएगा, एज वेल एज जब इनकी जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग, इनकी फाइनल मीटिंग नहीं, लेकिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इनके जो फाइनल फॉर्म हो जाएंगे उसके बाद जो है आने वाली यहाँ पे जो है तेज़ी हो सकती है। लेकिन मैं फिर से वही दो चीज़ रिपीट करूंगा, फ्रेश एंट्री मत कीजिए और अगर आपने लेके रखा है तो इसको होल्ड कीजिए। दोस्तों एट द एंड मैं जो है फाइनल डिसीजन आप पे छोड़ता हूँ, आप डेफिनेटली इसका जो है पूरा एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही आपका नेक्स्ट जो है डिसीजन लीजिए। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, इस साथ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.